नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करेंगे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों की ओर। जहां उत्तर प्रदेश में और जम्मू कश्मीर में आतंकी घटनाओं के चलते अब मध्य प्रदेश में रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया है। बताते चले कि प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने निर्देश दिया है कि पुलिस मुख्यालय पर यह आशंका जताई जा रही है कि ये निर्देश जारी किए हैं कि ऐसी आतंकी गतिविधियां यहां पर हो सकती हैं। इसी बीच सोमवार को गृह मंत्री ने यह भी कहा था कि उत्तर प्रदेश में अलकायदा समर्थित संगठन के दो आतंकवादियों की गिरफ्तारी और जम्मू कश्मीर में आतंकवाद की स्थिति को देखते हुए प्रदेश में रेड अलर्ट जारी करने के निर्देश पुलिस महानिदेशक को दे दिए गए हैं। इसी बीच चिन्हित या संदेही सीमी के लोग हैं और इसके साथ ही अलकायदा के लोगों की तलाश भी की जाएगी। इन पर कड़ी नजर रखेंगे और उधर इस संबंध में पुलिस मुख्यालय से प्रदेश के लिए अलर्ट आदेश जारी कर दिए गए हैं। इसी बीच आपको बता दें कि रेड अलर्ट जारी करने की स्थिति में railway, bus stand, lodge, hotel समेत सभी संवेदनशील स्थानों की निगरानी अब और भी ज्यादा बढ़ा दी जाएगी। ऐसे में सार्वजनिक स्थानों पर पुलिस लगातार चेकिंग करेगी और मीडिया से चर्चा के दौरान डॉक्टर मिश्रा ने प्रदेश में नक्सली समस्या बढ़ने को लेकर भी कहा है कि हम नक्सलियों को प्रदेश में पनपने नहीं देंगे। हमने उन्हें ढेर भी किया है और हमारा टास्क फोर्स जो स्पेशल टास्क फोर्स है वो भी लगातार कार्रवाई कर रहा है। इसी बीच केंद्र सरकार ने दो वाहिनियों को दिया है और जो कि बालाघाट में लगी हुई है। पिछले सप्ताह हमने उनका पूरा नेटवर्क ध्वस्त कर दिया था और आगे भी लगातार ऐसे ही कार्रवाई जारी रहेगी। वहीं मध्य प्रदेश ने सोमवार को कोरोना पर समीक्षा बैठक की गई और इस दौरान बैठक में कोरोना की गतिविधियों के अंदर छूट देने को लेकर निर्णय दिया गया है। इस बीच प्रदेश में अब बाजार 10 बजे तक खोले जाएंगे, जबकि सिनेमा घर भी अब 50% क्षमता के साथ खोले जा सकेंगे। ये नए नियम आज से ही लागू कर दिए गए हैं, जबकि रेस्टोरेंट अब पूरी क्षमता के साथ खोले जाएंगे। इसी बीच शादी में भी अब 100 लोगों के जाने की अनुमति होगी और अंतिम सरकार में 50 लोगों को शामिल होने की इजाजत दी गई है। बताते चलें कि अंतिम संस्कार में भी अब 50 लोग शामिल हो सकेंगे। और इसी बीच बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति अब नियंत्रण में है, जिसे देखते हुए कुछ और गतिविधियों में छूट दी जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि कोरोना को लेकर सतर्क रहने की जरूरत है। इसी बीच दक्षिणी और पूर्वोत्तर राज्यों में कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, जिसके कारण अगस्त में कोरोना के मामले बढ़ने की संभावना जताई गई है और इसी के लिए उन्होंने जिले के प्रभारी मंत्री और अधिकारियों को अधिक सतर्कता बरतने को कहा। साथ ही सीएम ने कहा है कि कोविड गाइडलाइंस का पालन करने के लिए जनता को प्रेरित किया जाए और प्रदेश में 18 साल से ऊपर के करीब सैंतीस प्रतिशत लोगों को वैक्सीन भी लग चुकी है। इस दौरान इंदौर में अठहत्तर प्रतिशत, भोपाल में उनहत्तर प्रतिशत और शहडोल में पचपन प्रतिशत और उज्जैन में इक्यावन प्रतिशत लोगों का वैक्सीनेशन किया जा चुका है। इसे देखते हुए सीएम शिवराज ने देवास, अनूपपुर, पन्ना, खरगोन, सीधी और उमरिया, सतना, भिंड और विदिशा में टीकाकरण को तेजी के साथ करने के भी निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि जिन जिलों में पिचहत्तर प्रतिशत से कम टीकाकरण हुआ है, उन जिलों की समीक्षा अलग से की जाएगी। वहीं रिकॉर्ड वैक्सीन लगवाने वाले मध्य प्रदेश में वैक्सीन का टोटा टीका जो है वो कम पड़ गया है। इसी बीच हालात ये हैं कि सोमवार को पूरे प्रदेश में सिर्फ अड़तीस हजार लोगों को ही वैक्सीन लगाई गई है, जबकि सोमवार को वैक्सीनेशन डे मनाया गया था। मध्य प्रदेश सरकार का इसके पीछे अपना तर्क ये है कि कांग्रेस ने जमकर हल्ला बोला है मध्य प्रदेश सरकार के ऊपर। इसी बीच दरअसल कुछ दिन पहले तक जिस वैक्सीनेशन सेंटर पर पैर रखने की जगह नहीं रहती थी, उसी वैक्सीनेशन सेंटर पर अब सन्नाटा पसरा हुआ है, जो कि मध्य प्रदेश सरकार के दावों की हवा निकाल रहा है। बता दें कि रिकॉर्ड वैक्सीनेशन करने के बाद खुद की पीठ थपथपाने वाले मध्य प्रदेश सरकार के पास अब वैक्सीन का टोटा पड़ गया है और इसके कारण सोमवार को मध्य प्रदेश में महज कुछ हजार लोगों को ही वैक्सीन लगाई गई। आलम यह रहा कि वैक्सीन स्टोरों पर, सेंटरों पर इसका असर देखने को मिला, जहां पर इक्का दुक्का लोगों को ही वैक्सीन लगाई गई, जहां पर लोग भी कम संख्या में ही पहुंच रहे थे। इसी बीच पूरे भोपाल में सिर्फ 6000 लोगों को वैक्सीन लगाने का लक्ष्य रखा गया था, जबकि शाम होने तक ये लक्ष्य भी हासिल नहीं किया जा सका। 12 जुलाई को मध्य प्रदेश में अड़तीस हजार तीन सौ सत्तर लोगों को वैक्सीन लगाई गई और इनमें से सबसे ज्यादा इंदौर में, यानी 11,717 लोगों को इंदौर में वैक्सीन लगाई गई है। भोपाल में 5,576 लोगों को वैक्सीन लगाई गई। इक्यावन में से 16 जिलों में एक भी वैक्सीन नहीं लगाई गई। और वहीं प्राइवेट स्कूलों ने एमपी के 12 जुलाई को बच्चों की ऑनलाइन क्लास को बंद करने का निर्णय लिया था और इसके बाद अब प्राइवेट स्कूलों ने सरकार के फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट जाने का निर्णय ले लिया है। आपको बता दें कि सरकार ने कहा है कि तीसरी लहर टलने तक स्कूल के कैंपस बंद रहेंगे, तो वहीं स्कूलों ने आज से ऑनलाइन क्लासेस फिर से शुरू करने का फैसला किया है। सरकार से विवाद के बाद अब 12 जुलाई को एमपी में प्राइवेट स्कूलों ने सरकार की धमकी, सरकार को यह धमकी दी थी कि हम अनिश्चितकालीन तक ऑनलाइन क्लासेस को बंद कर देंगे। और एक निजी अखबार से बात करते हुए एमपी के प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के उपाध्यक्ष विनय राज मोदी ने कहा कि राज्य की राजधानी और राज्य के अन्य हिस्सों के अधिकांश स्कूलों में ऑनलाइन कक्षाएँ नहीं चलती हैं और वो हाईकोर्ट जाने के फैसले पर मोदी ने ये कहा कि हम ना तो छात्रों के खिलाफ हैं और ना ही अभिभावकों के खिलाफ हैं। कक्षाएँ बंद रखने से छात्रों को परेशानी होगी। उन्होंने कहा कि हम राज्य सरकार और स्कूलों के संबंध में उसके फैसले के खिलाफ लड़ रहे हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि फिर से ऑनलाइन कक्षाएँ शुरू करने की बात की जानी चाहिए। वहीं मध्य प्रदेश में माध्यमिक शिक्षा मंडल की तरफ से दसवीं 2021 का रिजल्ट कल यानी कि 14 जुलाई को शाम चार बजे जारी किया जाएगा। रिजल्ट जारी होने के बाद अब छात्र बोर्ड की ऑफिशियल website mpbse.nic.in पर या फिर mpresult.nic.in पर चेक कर सकेंगे। बोर्ड की तरफ से दी गई जानकारी के मुताबिक इस बार किसी भी छात्र को फेल नहीं किया जाएगा, यानी सभी छात्र पास कर दिए जाएँगे। और ऐसा इसलिए क्योंकि कोरोना वायरस संक्रमण की वजह से इस बार दसवीं की परीक्षाएँ रद्द कर दी गई थी, जिसकी वजह से बोर्ड ने स्टूडेंट्स को वैकल्पिक मूल्यांकन स्कीम के जरिए अंक देने का फैसला किया था और इसीलिए इस साल mid term exam, pre board, unit test और इंटरनल असेसमेंट में स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस देखी गई है। और प्री बोर्ड एग्जाम को पचास फीसदी, यूनिट टेस्ट को तीस फीसदी और इंटर, इंटरनल असेसमेंट को बीस फीसदी वेटेज दिया गया है। आपको बता दें कि इस साल लगभग 10 लाख छात्रों ने दसवीं की परीक्षा के लिए रजिस्टर किया था और दसवीं का रिजल्ट चेक करने के लिए अब छात्रों को रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर की जरूरत पड़ेगी। रुख करेंगे छत्तीसगढ़ का, जो छत्तीसगढ़ में अब 12 जुलाई को निजी यात्री अब बस संचालकों ने यात्री किराए में बढ़ोतरी के समेत दो मांगों को लेकर मंगलवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का फैसला कर दिया है। छत्तीसगढ़ यातायात महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष सैयद अनवर अली ने बताया है कि आज रायपुर के बूढ़ा तालाब धरना स्थल पर महासंघ ने एक दिवसीय प्रदेश स्तरीय धरना दिया है। अली ने यह भी बताया कि 13 जुलाई से छत्तीसगढ़ में बसों के अनिश्चितकालीन हड़ताल का ऐलान कर दिया गया है। इससे राज्य के 12,000 बसों के पहिए थम जाएँगे और मांगे पूरी होने तक ये हड़ताल जारी रहेगी। साथ ही आपको ये भी बता दें कि उन्होंने जानकारी दी कि छत्तीसगढ़ के बस संचालक डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी के कारण बस संचालन में असमर्थ साबित हो रहे हैं। ऐसे में महासंघ ने यात्री किराए में बढ़ोतरी समेत दो मांगों को लेकर लगातार आंदोलन कर दिया है।
और खाद बिक्री केंद्र पर लगी शिक्षकों की ड्यूटी, जिसके बाद अब विवाद बढ़ा तो 24 घंटे में बदल गया आदेश। बता दें, रायपुर छत्तीसगढ़ से खबर सामने आई है, जहाँ पर एक जिले में शिक्षकों की ड्यूटी खाद बिक्री केंद्र पर लगा दी गई थी और बड़े अधिकारी के इस फरमान को देखकर जिले के दूसरे अधिकारी भी हैरान हो गए थे। बता दें कि शिक्षकों को भी समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें क्या करना चाहिए। विवाद इतना बढ़ गया तो आदेश जारी करने वाले अधिकारी को 24 घंटे के अंदर ही अपने फरमान को वापस लेना पड़ा है। दरअसल गौरेला पेंड्रा मरवाही के जिले में जनपद पंचायत सीईओ ने आदेश जारी किया था कि अपने आदेश में उन्होंने लिखा कि शिक्षकों की ड्यूटी गैर शिक्षण कार्य में लगाई गई थी। इसे लेकर शिक्षक संघ के लोगों ने विरोध शुरू कर दिया और इसके बाद जनपद पंचायत सीईओ को अपने आदेश को वापस लेना पड़ा है। बताते चलें कि खाद बिक्री केंद्र से ड्यूटी हटाकर दूसरी जगह लगाई गई और अब शिक्षकों की ड्यूटी कोविड 19 के कार्यों में लगाई गई है। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में शिक्षकों की ड्यूटी गैर शैक्षणिक कार्य में लगना नियम के विरुद्ध है और इसी के साथ ही ये ड्यूटी कोविड कार्यों में लगाई गई है और अब खाद बिक्री केंद्र पर शिक्षकों की ड्यूटी लगाना पूरी तरह से नियम के विरुद्ध है, जिसको देखते हुए अब खाद बिक्री केंद्र पर सहायक शिक्षक तेजेश्वर सिंह, मोहन राज समेत कई ऐसे शिक्षक थे जिनकी ड्यूटी लगाई गई थी, लेकिन अब ये फैसला सीईओ को वापस लेना पड़ा है। वहीं छत्तीसगढ़ के इस जिले में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया है। बता दें 19 जुलाई रात 12 बजे तक यहां पर लॉकडाउन लागू रहेगा और बता दें कि छत्तीसगढ़ के गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में लॉकडाउन का आदेश जारी कर दिया गया है। कलेक्टर नम्रता गांधी ने जिले में लॉकडाउन की अवधि को 19 जुलाई रात 12 बजे तक के लिए बढ़ा दिया है और इसके अलावा रोजाना रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक के लिए टोटल लॉकडाउन जारी रहेगा। तो वहीं हर शनिवार को भी टोटल लॉकडाउन रहेगा और दूसरी ओर कलेक्टर ने हाईवे की और होटल रात को भी खोले जाने की छूट दी है। ऐसे में इधर कोरबा जिले में एक बार फिर से दुकानों को खोलने के समय में बदलाव किया गया है। इसके अलावा कलेक्टर ने सिर्फ आवश्यक सेवाओं में ही छूट दी है और इसको लेकर आदेश जारी किया गया है। कलेक्ट्रेट कार्यालय से जारी किए गए आदेश के अनुसार अब दुकानें सुबह छह बजे से लेकर रात आठ बजे तक खोली जा सकेंगी।
बढ़ते अगली खबर की ओर, जहां छत्तीसगढ़ में 355 दिन बाद किसी मरीज की मौत नहीं हुई है, लेकिन इसी बीच तेरह हजार चार सौ उनचास लोगों की जान अब तक चली गई है। कोरोना से बुरी तरह से प्रभावित रहे छत्तीसगढ़ के लिए सोमवार का दिन थोड़ा राहत भरा रहा। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक कोरोना के एक भी मरीज की मौत इस दौरान नहीं हुई है और इससे पहले 22 जुलाई 2020 को मौत का आंकड़ा शून्य रहा था। इन 355 दिनों में प्रदेश के तेरह हजार चार सौ उनचास लोगों की जान इस महामारी की वजह से जा चुकी है। इसी बीच स्वास्थ्य विभाग की ओर से देर रात जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक सोमवार को छत्तीस हजार छप्पन सैंपल की जांच की गई, जिसमें दो सौ सत्तानवे लोग कोरोना संक्रमित पाए गए। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग के दौरान बुलेटिन में इससे पहले 14 फरवरी 2021 को शून्य मौत का आंकड़ा दर्ज किया गया था और इसके बाद अपडेट आंकड़ों के मुताबिक 14 फरवरी को भी एक मरीज की मौत हो गई थी। इससे पहले ही 22 जुलाई 2020 को शून्य मौत दर्ज की गई थी, तो वहीं दो सौ अड़सठ लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई थी, जबकि तब तक उनतीस लोगों की मौत हो चुकी थी। ऐसे में प्रदेश में संक्रमण का पहला मामला रायपुर में 18 मार्च 2020 को सामने आया था और 29 जून को पहली मौत दर्ज की गई थी। तब से लेकर अब तक तेरह हजार चार सौ अठहत्तर मरीजों की मौत हो चुकी है। और इसी बीच सितंबर 2020 में ये पहली बार था जब पहली लहर पीक पर चली गई थी और इसी बीच छत्तीसगढ़ में कोरोना की पहली लहर का पीक सितंबर 2020 में आया था और उस दौरान प्रतिदिन औसतन 2400 से 2600 नए मामले सामने आ रहे थे, जबकि 18 सितंबर को सबसे अधिक 3842 मामले सामने आए। और पहली लहर की अगर बात करें तो सबसे संक्रामक दौर प्रतिदिन रहा, जिसमें मौत की औसत 20 से 25 फीसदी तक थी। और छत्तीसगढ़ के हाई कोर्ट ने केंद्र और राज्य के अलावा अब बिलासपुर और रायपुर में निगम को जारी किए गए नोटिस में स्मार्ट सिटी लिमिटेड के तहत कंपनियों के गठन संबंधी आदेश को रद्द करने की मांग को लेकर दायर की गई जनहित याचिका पर युगल पीठ में सुनवाई की गई। बता दें, युगल पीठ ने केंद्र और राज्य शासन के अलावा बिलासपुर और रायपुर नगर निगम को नोटिस जारी कर जवाब पेश करने के निर्देश दिए हैं। इसके लिए दो हफ्ते की मोहलत भी दी गई और जारी नोटिस में कहा गया है कि तय समय विधि में जवाब नहीं आने की स्थिति में याचिकाकर्ता द्वारा दायर स्थगन की मांग को सुना जाएगा। ऐसे में सोमवार को ही जस्टिस एम एम श्रीवास्तव और जस्टिस विमला कपूर की युगल पीठ में जनहित याचिका पर सुनवाई की गई और याचिकाकर्ता के वकील सुदीप श्रीवास्तव ने कहा कि बीते 5 मार्च को हुई सुनवाई में प्रतिवादियों को चार हफ़्ते का समय दिया गया था, लेकिन चार महीने में भी कोई जवाब नहीं आया है। इसके बाद वकील के जवाब के बाद अब जस्टिस श्रीवास्तव ने कहा कि अगर दो हफ़्ते में प्रतिवादी कोई जवाब पेश नहीं करता है तो मामले में याचिकाकर्ता की स्थगन की मांग को ध्यान में रखकर सुनवाई की जाएगी। बता दें कि बीते 5 मार्च 2021 में तत्कालीन chief justice P R Ramachandra Menon और जस्टिस पीपी साहू की युगल पीठ में वकील विनय दुबे की इस जनहित याचिका पर सुनवाई की गई थी, जिसमें संवैधानिक प्रावधानों और नगर निगम अधिनियम 1956 के प्रावधानों के विरोध में नगर निगम की निर्वाचित संस्थाओं, सामान्य सभा, मेयर इन काउंसिल और सभापति और महापौर के अधिकारों पर अनाधिकृत रूप से कब्जा करने और स्मार्ट सिटी क्षेत्र के सभी कार्य बिना स्थानीय शासन व्यवस्था के अंतर्गत करने को चुनौती दी गई थी। याचिका के अनुसार साल 2016 में केंद्र सरकार द्वारा स्मार्ट सिटी मिशन और गाइडलाइंस जारी किए गए थे। हालाँकि गाइडलाइंस के पीछे कोई कानूनी शक्ति या अधिनियम केंद्र सरकार के पास नहीं था और तब छत्तीसगढ़ सरकार ने बिलासपुर और रायपुर नगर निगम के लिए स्मार्ट सिटी लिमिटेड कंपनियों का गठन किया था और इसके निदेशक मंजुल ने नगर निगम के किसी निर्वाचित व्यक्ति को स्थान न देते हुए इसमें ज़िले और राज्य स्तर के अधिकारियों को समावेश दिया गया था। वहीं सरकार ने आत्मनिर्भर कृषि ऐप को लॉन्च कर दिया है। इस ऐप के ज़रिए अब कृषि से जुड़ी सभी अहम जानकारी किसानों तक आसानी से पहुँचने के लिए इस ऐप को डिज़ाइन किया गया है। इस ऐप से जुड़ी अहम जानकारी देखिए इस रिपोर्ट में।
पीएम मोदी ने कृषि जगत में विकास के लिए एक और कदम बढ़ा दिया है। आत्मनिर्भर भारत के सपने को साकार करने की ओर पीएम मोदी का ये कदम आत्मनिर्भर भारत में किसानों की भागीदारी सुनिश्चित करेगा, जिसके लिए सरकार ने एक नई ऐप आत्मनिर्भर कृषि ऐप लॉन्च की है। हालाँकि किसानों को खेती किसानी से जुड़ी जानकारी देने के लिए देश में अभी कई प्लेटफॉर्म काम करते हैं, पर इस ऐप पर सरकार ने उन सभी जानकारियों को एक ही जगह पर लाने का काम किया है। इससे किसानों को खेती और किसानी की अलग-अलग जानकारी के लिए अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर भटकना नहीं होगा और वो बस अपने स्मार्टफोन पर एक टैप से पूरी जानकारी पा सकेंगे। इससे पहले भी पीएम मोदी ने किसानों के लिए शिक्षा का महत्व समझाने की और पहल की। पीएम मोदी हमेशा से डिजिटल भारत के सपने को बढ़ावा देते नजर आए और कैशलेस इकोनॉमी को प्रेरणा दी। साथ ही पीएम मोदी किसानों को भी डिजिटल प्लेटफॉर्म से जोड़ने की कोशिश में है। पीएम मोदी ने लोगों को डिजिटल माध्यम से नई विचारधारा की ओर बढ़ने की अपील भी की है। पीएम मोदी ने खुद किसानों के खाते में डिजिटल पेमेंट के माध्यम से पैसे ट्रांसफर किए।
इस बेहतर पावन अवसर पर देश में कृषि से जुड़ी सुविधाएँ तैयार करने के लिए एक लाख करोड़ रुपए का विशेष फंड लॉन्च किया गया है। आज के पवित्र दिन पर लॉन्च किया गया है। इससे गांवों-गांवों में बेहतर भंडारण, आधुनिक कोल्ड स्टोरेज की चेन तैयार करने में मदद मिलेगी और गाँव में रोजगार के अनेक अवसर तैयार होंगे। इसके साथ-साथ साढ़े आठ करोड़ किसान परिवारों के खाते में पलक झपकते, आपने देखा होगा, स्विच ऑन किया और पीएम किसान सम्मान निधि के सत्रह हजार करोड़ रुपए सीधे सीधे साढ़े आठ करोड़ किसानों के खाते में जमा हो गए। कोई बिचौलिया नहीं, कोई कमीशन नहीं, सीधा सीधा किसान के पास चला गया। संतोष इस बात का है कि इस योजना का जो लक्ष्य था वो लक्ष्य हासिल हो रहा है। हर किसान परिवार तक सीधी मदद पहुँचे और जरूरत के समय पहुँचे, इस उद्देश्य में ये योजना सफल रही है। बीते डेढ़ साल में इस योजना के माध्यम से पचहत्तर हजार करोड़ रुपए सीधे किसानों के बैंक खाते में जमा हो चुके हैं। इसमें से बाईस हजार करोड़ रुपए था कोरोना के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान किसानों तक पहुँचाए गए।
तो वहीं अब इस ऐप के जरिए कृषि जरूरत से जुड़ी विभिन्न जानकारियों को सरकार ने किसान मित्र नाम के राष्ट्रीय डिजिटल प्लेटफॉर्म पर एकत्रित कर दिया है। इसमें कृषि विभाग, मौसम विभाग, ISRO national water informatics centre, भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र और सरकार के अन्य मंत्रालय एवं विभागों की किसानों के लिए उपयोगी जानकारी शामिल है। इसी जानकारी को अब ज़्यादा आसान तरीके से किसानों को इस ऐप के माध्यम से उपलब्ध कराया गया है। बता दें कि आत्मनिर्भर कृषि ऐप देश की 12 स्थानीय भाषाओं में उपलब्ध होगी। इसमें अंग्रेजी के साथ-साथ हिंदी, तमिल, मराठी, गुजराती और बांग्ला शामिल है। ऐप पर जानकारी पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। किसान 12 भाषाओं में इस जानकारी का अनुवाद भी सुन सकते हैं। इस ऐप को टेक महिंद्रा ने तैयार किया है। सरकार की ये ऐप अभी एंड्रॉयड और विंडोज के ऐप स्टोर पर उपलब्ध है। किसानों के साथ साथ किसान उत्पादक संगठन, कृषि विकास केंद्र, गैर सरकारी संगठन, स्वयं सहायता समूह और स्टार्टअप भी मुफ्त उपयोग कर सकते हैं। इस ऐप को खासतौर से ऐसे डिजाइन किया गया है कि ये स्लो इंटरनेट कनेक्टिविटी में भी काम करेगी। साथ ही आपको बता दें कि ये ऐप जीपीएस पर काम करती है और ऐसे में जब आप ऐप डाउनलोड करते हैं तो ये उस जगह की लोकेशन के हिसाब से वहां के मौसम की जानकारी फोन में सेव कर लेता है, ताकि किसान बाद में भी उस जानकारी का लाभ उठा सके। इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद किसान को किसी तरह का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना होता, क्योंकि ये ऐप किसान का कोई डाटा कलेक्ट नहीं करता। बस किसान को अपनी फ़ोन की लोकेशन ऑन रखनी होती है और अगर किसान को अपने खेत या स्थान के अलावा किसी और जगह की जानकारी चाहिए तब उसे ऐप में पिन कोड या वहां की लोकेशन डालनी होगी। News desk, Aaryaa news.
और इसी के साथ फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaryaa News.